सुप्रभात, आदाब, नमस्कार। उत्तर प्रदेश के भदोही जिले की खबरों में आपका स्वागत है। आपके साथ मैं हूं नसीर कुरैशी। आइए भदोही जिले की खबरों की शुरुआत करते हैं इस बड़ी खबर से। भदोही जिले के नवनिर्वाचित जिला पंचायत अध्यक्ष अनिरुद्ध त्रिपाठी ने पद एवं गोपनीयता की शपथ ली है। सोमवार को ज्ञानपुर स्थित काशी नरेश राजकीय स्नातकोत्तर महाविद्यालय परिसर में शपथ ग्रहण समारोह का आयोजन किया गया था। जिलाधिकारी आर्यका अखौरी ने पद एवं गोपनीयता की शपथ दिलाई है। शपथ ग्रहण स्थल भव्य रूप से सजाया गया था। शपथ ग्रहण के बाद नवनिर्वाचित जिला पंचायत अध्यक्ष अनिरुद्ध त्रिपाठी जिला पंचायत कार्यालय पहुंचे, जहां पूजा पाठ के बाद कार्यालय में गंगा जल का छिड़काव कर शुद्धिकरण कराया गया। शपथ ग्रहण समारोह में भदोही भाजपा विधायक रविनाथ त्रिपाठी, औराई विधायक दीनानाथ भास्कर, आशीष सिंह बघेल सहित तमाम भाजपा नेता व कार्यकर्ता मौजूद रहे। अभोली विकास खंड कार्यालय के कंप्यूटर कक्ष में रात के वक्त आग लगने की बात बताई गई है। हालांकि आसपास के लोग इस आग को संदिग्ध बता रहे हैं। इस आग में कार्यालय के कुछ फाइलें भी जली हैं। हालांकि खंड विकास अधिकारी शैलेंद्र कुमार गौतम का मानना है कि आग शॉर्ट सर्किट से लगी है, जिसमें 15 लाख रुपए का नुकसान हुआ है। हालांकि इस आग लगी को लोग संदिग्ध मान रहे हैं। लोगों का कहना है कि इस आग के पीछे बड़ी साजिश है। सुबह राहगीरों ने कार्यालय से धुआं उठता देखा, तब जाकर कार्यालय के कर्मचारियों को जानकारी हो पाई। खंड विकास कार्यालय के कंप्यूटर कक्ष में लगी आग को लेकर तरह तरह की चर्चा व्याप्त है। भदोही विधानसभा से समाजवादी पार्टी के पूर्व विधायक जाहिद बेग मलिकाना में अपने आवास पर सोमवार को आयोजित एक पत्रकार वार्ता में कहा कि ब्लॉक प्रमुख व जिला पंचायत चुनाव में भाजपा सरकार द्वारा धांधली, बढ़ती महंगाई, बिगड़ती कानून व्यवस्था, नौजवानों की बेरोजगारी, किसानों के ऊपर थोपे जा रहे काले कानून, महिलाओं से दुर्व्यवहार, बदहाल होती स्वास्थ्य सेवाओं सहित कई ऐसे मुद्दों को लेकर जिले के तहसीलों पर समाजवादी पार्टी 15 जुलाई को प्रदर्शन करेगी। कहा कि भदोही ही विकास के मामले में ले लिया जाए तो यहाँ का विकास पूरी तरह ठप पड़ा है। इंदिरा मिल सर्विस लेन का सात माह पूर्व निर्माण के लिए उद्घाटन किया गया था, लेकिन अभी तक निर्माण कार्य पूरा नहीं हो सका। कहा कि इन्हीं सब मुद्दों को लेकर 15 जुलाई को समाजवादी पार्टी बड़ा प्रदर्शन करेगी। इस मौके पर पार्टी के जिला उपाध्यक्ष हसनैन अंसारी, पन्नालाल यादव, राजकुमार यादव, अली शेर खान आदि मौजूद रहे।
सोमवार को ज्ञानपुर तहसील इलाके के चितईपुर बैदा खास के दर्जनों की संख्या में पहुंचे ग्रामीणों ने डीएम कार्यालय पहुंचकर एक पत्र सौंपते हुए प्रदर्शन किया है। सौंपे गए पत्र में आरोप लगाया है कि गांव के ही लालचंद, शीतला प्रसाद, सुभाष आदि आम रास्ते का खड़ंजा उखाड़कर पीलर गाड़कर अतिक्रमण कर रहे हैं, जिससे गांव के लोगों को आवागमन में भारी कठिनाइयों का सामना करना पड़ रहा है। पत्र सौंपते हुए आम रास्ते पर हो रहे अतिक्रमण को ग्रामीणों ने रोके जाने की मांग की है। इस दौरान भारी संख्या में डीएम कार्यालय पहुंचे ग्रामीणों ने प्रदर्शन भी किया। पत्र सौंपने व प्रदर्शन करने वालों में रामचंद्र, शिवकुमार, राजकुमार, चंद्रभान सहित लगभग तीन दर्जन से अधिक लोग मौजूद रहे। गोपीगंज कोतवाली इलाके के छतमी रेलवे फाटक के दक्षिणी तरफ एक महिला का शव मिला है। बताया जाता है कि छतमी गांव निवासी राजेंद्र कुमार की 35 वर्षीय पत्नी भगमनी देवी घर से अपने पति के लिए खाना लेकर निकली थी। राजेंद्र कुमार छतमी बाजार के समीप ही लिट्टी चोखा की दुकान चलाता है। जब काफी देर बाद भी भगमनी देवी खाना लेकर दुकान नहीं पहुंची तो लोगों ने खोजबीन शुरू की। इसी दौरान परिजनों को पता चला कि छतमी रेलवे फाटक के बीच एक महिला का शव पड़ा है। परिजन पहुंचे तो उसकी शिनाख्त भगमनी देवी के रूप में हुई है। सूचना पर पहुंची पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया। महिला रेलवे ट्रैक के समीप कैसे पहुंची यह एक रहस्य बना हुआ है तथा इलाके में तरह तरह की चर्चा व्याप्त है। वहीं बच्चों का रो रो कर बुरा हाल है। एक बार फिर satyamnews की खबर का बड़ा असर हुआ है। काम के बीच बदहाल हो रही यातायात व्यवस्था को सुचारू रूप से संचालित करने के लिए पुलिस विभाग ने भदोही शहर के कोटबाड़ा में पुलिस की तैनाती कर दी है, जो यातायात को संभाल रहे हैं। आपको बता दें कि satyamnews ने इस खबर को प्रमुखता से चलाया था। यातायात को सुचारू रूप से चलाने के लिए कोटबाड़ा के पास पुलिस तैनात किए जाने की मांग से संबंधित खबर चलाई थी। आपको बता दें कि गजिया ओवरब्रिज निर्माण के चलते लोगों का आवागमन ज्ञान देवी से होते हुए कोटबाड़ा से होकर पायल टाकी जैसे चौरी रोड पर निकलते हैं, जिससे यहां वाहनों का दबाव बढ़ गया है और अक्सर घंटों घंटों भीषण जाम लग जाता है। satyamnews के बड़ी खबर का यह असर हुआ है और भदोही शहर के यातायात को संभालने के लिए अब कोटबाड़ा में पुलिस की तैनाती कर दी गई है। मानसून आरंभ होते ही भदोही जिले का मत्स्य विभाग मत्स्य बीजों का वितरण 10 जुलाई से शुरू कर दिया है। जिला सूचना विभाग द्वारा दी गई जानकारी के मुताबिक सहायक निदेशक मत्स्य पारस सिंह ने मत्स्य बीज वितरण की शुरू की गई जानकारी तो दे दी गई, लेकिन यह वितरण 10 जुलाई से कब तक किया जाएगा, कितना मत्स्य बीज वितरण किया जाएगा, यह जानकारी उपलब्ध नहीं कराई गई। हालांकि जब satyamnews ने मत्स्य निदेशक पारस सिंह से दूरभाष के जरिए संपर्क करने की कोशिश की गई तो उनका फोन भी नहीं उठा। हालांकि राजकीय मत्स्य विक्रमपुर भदोही में कतला रोहू नैन मत्स्य बीज का वितरण शुरू कर दिया गया है।
गोपीगंज नगर के प्रमुख कालीन व्यवसायी ओम प्रकाश जायसवाल पर बाइक सवार एक युवक ने ताबड़तोड़ हमला कर दिया है। हमले में कालीन व्यवसायी को चोटें आई हैं। उनके गले, पीठ व सीने में चोट पहुंचाया गया है, जिससे वह गंभीर रूप से घायल हो गए हैं। आनन फानन में उन्हें सीएचसी गोपीगंज लाया गया। कालीन व्यवसायी ओम प्रकाश जायसवाल पर उस वक्त हमला हुआ जब वह गिराई स्थित अपने व्यवसायिक परिसर में गायों को चारा पानी दे रहे थे। तभी एक युवक बाइक से पहुंचा, पहले हालचाल पूछा, उसके बाद हमला कर दिया। युवक जुगिनका का बताया गया है। पुलिस मामले की जांच पड़ताल में जुट गई है। कालीन व्यवसायी पर हुए हमले को लेकर हड़कंप मचा रहा। अघोषित विद्युत कटौती व विभागीय अधिकारियों की लापरवाही के बीच उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने सख्त चेतावनी दी है कि अगर रात में विद्युत कटौती हुई तो विभागीय अधिकारियों की खैर नहीं। अब उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के इस चेतावनी का असर भदोही जिले के विद्युत विभाग पर कितना होगा यह तो समय बताएगा, लेकिन खासकर भदोही शहर सहित ग्रामीण इलाकों की विद्युत व्यवस्था पूरी तरह चरमरा गई है। भदोही शहर का इंदिरा मिल फीडर तो हथौड़ी मार जुगाड़ से चल रहा है। ऐसा लग रहा है कि भदोही में विद्युत विभाग पूरी तरह कंगाल हो चुका है। उत्तर प्रदेश सरकार की अगर कोई किरकिरी करा रहा है तो वह है भदोही जिले का विद्युत विभाग। सबसे बदतर हालत इंदिरा मिल फीडर की है। चौरी रोड पर तो आए दिन विद्युत आपूर्ति ठप रहती है। रात में तो कई कई घंटे तक बिजली गुल रहती है, लेकिन इस मामले में विद्युत विभाग आंख कान मुंह बंद किए हुए बैठा है। अब देखना यह है कि योगी के इस आदेश का असर भदोही जिले के विद्युत विभाग पर कितना होगा। कांग्रेस पार्टी के राष्ट्रीय आह्वान पर सोमवार को भदोही जिले के ज्ञानपुर में जिला कांग्रेस कमेटी व कांग्रेस सेवा दल के कार्यकर्ताओं द्वारा डीजल, पेट्रोल, रसोई गैस, अन्य वस्तुओं की लगातार बढ़ती महंगाई व भ्रष्टाचार, कानून व्यवस्था के मुद्दों को लेकर सड़क पर उतरे और पदयात्रा की, जहां जिला मुख्यालय ज्ञानपुर पहुंचे कांग्रेसियों ने प्रदर्शन भी किया और सरकार विरोधी जमकर नारेबाजी की। कांग्रेसियों ने ज्ञानपुर नगर के कई इलाकों में पदयात्रा कर भ्रमण भी किया है। इस दौरान कांग्रेसियों ने कहा कि भ्रष्टाचार चरम पर है, कानून व्यवस्था फेल हो चुकी है। इस मौके पर राज बहादुर सिंह, संतोष शुक्ला, प्रभात यादव, मसूद आदि मौजूद रहे। औराई कोतवाली इलाके के राष्ट्रीय राजमार्ग माधो सिंह घुसिया के समीप ट्रक की चपेट में आने से 50 वर्षीय ननकू राम बिंद नामक कालीन बुनकर की मौत हो गई। ननकू राम बिंद अपनी पुत्री को मिर्जापुर पहुंचाकर वापस घर लौट रहे थे। हादसा बीती रात करीब 8 बजे का बताया जा रहा है, जहां एक तेज रफ्तार ट्रक ने ननकू राम बिंद के बाइक में टक्कर मार दी, जिससे उनकी मौत हो गई। हादसे की खबर लगते ही परिजनों में कोहराम मच गया। हादसे के बाद चालक ट्रक सहित फरार हो गया। मौके पर पहुंची पुलिस ने शव को कब्जे में लेते हुए आगे की कार्रवाई में जुट गई।
सोमवार को विभिन्न मांगों को लेकर उत्तर प्रदेश मनरेगा कर्मचारी महासंघ के बैनर तले भदोही जिले के छह विकास खंडों पर मनरेगा कर्मियों ने हुंकार भरी और प्रदर्शन किया। उत्तर प्रदेश सरकार को संबोधित पत्र खंड विकास अधिकारियों को सौंपा गया है, जिसमें भदोही, औराई, अभोली, सुरियावा, डीग, ज्ञानपुर ब्लॉक के मनरेगा कर्मी शामिल रहे। जिले के छह ब्लॉकों पर मनरेगा कर्मचारियों ने जमकर हल्ला बोलते हुए प्रदर्शन किया। मनरेगा कर्मचारियों ने आर पार की लड़ाई की चेतावनी दी है, जहां कर्मचारियों ने सभा को भी संबोधित किया है। मांगों में बिना पदों के सृजन किए ही जेम पोर्टल से नियुक्त किया जाना, प्रशासनिक मदद से सेवा प्रदाता को भुगतान तत्काल प्रभाव से बंद किया जाए जैसी तमाम मांगे शामिल रहीं। सोमवार को अपना दल यस की बैठक सुरियावा इलाके के पूरे मनोहर अभिया में संपन्न हुई है। यह बैठक राकेश यादव की अध्यक्षता में हुई है। मुख्य अतिथि के तौर पर पार्टी के जिलाध्यक्ष सुनील पटेल मौजूद रहे। कार्यक्रम का संचालन जितेंद्र पटेल ने किया। मासिक बैठक में लगभग दो दर्जन से अधिक लोगों ने पार्टी की सदस्यता स्वीकार की है। इस दौरान ग्रामीणों ने ग्राम सभा में व्याप्त समस्याओं से भी पार्टी के लोगों को अवगत कराया, जहां पदाधिकारियों ने समस्याओं का निस्तारण कराए जाने का आश्वासन दिया है। बैठक में अल्पसंख्यक मंच के जिलाध्यक्ष फहद अहमद सहित ओमचंद पटेल, अनुज व चंदन गौतम अन्य आदि लोग मौजूद रहे। भदोही जिले के ज्ञानपुर जल निगम कार्यालय पर सोमवार को बकाये वेतन की मांग को लेकर बड़ी संख्या में कर्मचारियों ने प्रदर्शन किया। कर्मचारियों का कहना है कि छह माह से उनका वेतन बकाया है और भुगतान किए जाने की कर्मियों ने मांग की है। साथ ही चेताया कि अगर वेतन का भुगतान शीघ्र नहीं हुआ तो कर्मचारी संघ हर लड़ाई के लिए तैयार है। कहा कि वेतन न मिलने के कारण कर्मचारियों के परिवार के सामने भुखमरी के हालात बन गए हैं। कहा कि काफी समय से बकाये वेतन की मांग की जा रही है, लेकिन संज्ञान नहीं लिया जा रहा है। शीघ्र ही भुगतान किए जाने की कर्मचारियों ने मांग की है। इस मौके पर वीरेंद्र, कृष्ण बहादुर सिंह, अजय कुमार, जितेंद्र आदि मौजूद रहे। भदोही जिले में सोमवार को बारह लोगों की जांच की गई, जिसमें एक भी संक्रमित मरीज नहीं मिला है। एक मरीज पूरी तरह स्वस्थ हुआ है। अब जिले में कुल पांच एक्टिव केस बचे हैं। एक मरीज होम आइसोलेशन में रहकर अपना इलाज करा रहा है। भदोही जिले में संक्रमण अब पूरी तरह थमता सा जा रहा है। भदोही जिले की तमाम छोटी बड़ी खबरों को देखने के लिए आप satyam news webtv को सब्सक्राइब करें। अब नसीर कुरैशी को दीजिए इजाजत। नमस्कार, आदाब।